हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही मज़ेदार सी चटपटी रेसिपी। तो वीडियो को फुल वॉच करना, अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर कर देना। तो मैं यह बनाने वाली हूँ mutton bheja masala recipe. एकदम tasty मज़ेदार सी, बिल्कुल मेरे स्टाइल में बन के रेडी होंगे। तो मेरी ये रेसिपी को आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो आइए चलिए वीडियो को एक बार देख लेते हैं। मटन भेजा बनाने के लिए मैंने यहाँ दो मटन के भेजे लिए हैं। भेजे को मैंने अच्छे तरीके से छील लिया था और छील कर इसे बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने इसे वॉश कर लिया है। ये आप देख सकते हो, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने इसे छील लिया था और अच्छे तरीके से हमें इसे वॉश कर लेना है। अब मैं इसे साइड में रखती हूँ। उसके बाद मटन भेजा बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए तो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को एकदम अच्छे तरीके से छील के बारीक चॉप कर लिया था। एकदम बारीक हमें प्याज को चॉप कर लेना है। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को भी हमें इस तरीके से बारीक चॉप कर लेना है। तीन चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़े से धने के पत्ते को भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। अब आइए चलिए मटन भेजा रेडी करते हैं। तो मटन भेजा रेडी करने के लिए मैंने यहाँ एक कढ़ाई लिया है। कढ़ाई में मैं फोर टेबल स्पून सरसों का ऑयल ऐड कर दूँगी। आप सरसों के ऑयल से भी इसे बना सकते हैं, बहुत ही tasty होते हैं। सरसों का ऑयल ऐड करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दो तेज़पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा और दो छोटी इलायची। दस से पंद्रह सेकंड तक मैं इसे यूं ही छोड़ दूँगी। उसके बाद मैं इसमें सारे प्याज को ऐड कर दूँगी। जो प्याज को मैंने कट करके रखा था, सारे प्याज को हमें इसमें ऐड कर देना है। उसके बाद अच्छे तरीके से हमें इसे चला चला कर थोड़ा लाइट ब्राउन भून लेना है। गैस के फ्लेम को हमें हाई रखना है और अच्छे तरीके से प्याज को हमें लाइट ब्राउन करना है, डीप ब्राउन नहीं करना है, ये बात आप लोग याद रखिए। ये देखिए, प्याज जो है हमारे बहुत ही अच्छे तरीके से भून रहे हैं, थोड़े थोड़े लाइट ब्राउन होना ये शुरू हो रहे हैं। गैस के फ्लेम को मैंने हाई रखा है और चम्मच की मदद से इसे चला चला कर मैं लाइट ब्राउन कर लूँगी। जब प्याज हमारे लाइट ब्राउन हो जाएंगे, ये देखिए प्याज जो है बहुत ही अच्छे तरीके से लाइट ब्राउन हो चुके हैं। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। सारे अदरक लहसुन के पेस्ट को मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अदरक लहसुन के पेस्ट को ऐड करने के बाद हमें इसे कंटिन्यू चलाना है। चम्मच की मदद से इसे चलाते रहेंगे। जितना आप इसे चलाएंगे उतना ही हमारे अदरक लहसुन का जो कच्चापन रहता है वो नहीं आएंगे और अदरक लहसुन का स्मेल भी हमारे सब्ज़ी में या फिर हमारे किसी भी सब्ज़ी में नहीं आएंगे। इस तरीके से हमें इसे बनाना रहता है। उसके बाद मैं उसी बाटी में थोड़ा सा पानी लेकर इसमें ऐड कर दूंगी। पानी ऐड करने के बाद मैं इसे फिर से चलाऊंगी। ये देखिए अच्छे तरीके से हमें इसे चला देना है। दो मिनट तक मैं इसे चला चला कर भून लूँगी। जब अच्छे तरीके से अदरक लहसुन हमारे भून जाएंगे, स्मेल बहुत ही अच्छी आएंगे, तब हमें इसमें मसाला ऐड करना है। तो मसालों में मैंने यहाँ आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करना। और ये एक चम्मच मैं यहाँ चिकन मसाला ऐड कर रही हूँ।
आधा चम्मच आमचूर पाउडर, चिकन मसाला और आमचूर पाउडर मार्केट में इजीली मिल जाते हैं। आधा बाटी मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। पानी ऐड करने के बाद मसाले को हमें चम्मच की मदद से चला चला कर बहुत ही अच्छे तरीके से भूनना है। गैस के फ्लेम को हाई रखना है। जब मसाले हमारे अच्छे तरीके से भुन जाए, मसालों में से ऑयल निकल जाए, तो हमें इसमें सारे टमाटर को ऐड कर देना है, जो टमाटर मैंने कट करके रखा था। टमाटर ऐड करने के बाद इसे हमें फिर से चलाना है। जितना आप अच्छे तरीके से चलाओगे मसाले जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से भुन जाएंगे। तो चलाने में कंजूसी ना करें और हाथों की मदद से इसे अच्छे तरीके से चलाएं। जब मसाले अच्छे तरीके से भुन जाएंगे तो मसालों में से ऑयल छोड़ेंगे, तब हमें इसमें पानी ऐड करना है। ये देखिए मसालों में से ऑयल छोड़ दिया था, तो मैं इसमें एक बाटी पानी ऐड करके कढ़ाई के ढक्कन को लगा के मीडियम फ्लेम पे मैं इसे पंद्रह मिनट तक छोड़ दूंगी कुक होने के लिए। पंद्रह मिनट के बाद ढक्कन को खोलकर मैं चेक करूँगी, मसाले जो है बहुत ही अच्छे तरीके से भून रहे हैं और एकदम अच्छे तरीके से मसालों में से ऑयल जो है वो निकल गए। जितना अच्छे तरीके से मसालों में से ऑयल निकलेंगे उतना ही हमारा मसाले वाले सब्ज़ी बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही चटपटे बन के रेडी होंगे। तो ये देखिए मसालों में से ऑयल अच्छे तरीके से निकल गए हैं। तो अब मैं इसमें भेजा ऐड करूँगी। भेजा को हमें कट नहीं करना है, गोटा भेजा मैं इसमें दोनों भेजे को ऐड कर दूँगी। भेजे ऐड करने के बाद इसे हमें अल्टी पल्टी करके चम्मच की मदद से चला देना है। थोड़ी देर इसे चलाकर मैं छोड़ दूंगी, थोड़े से मसाले जो है वो भेजे के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएंगे। दो मिनट तक इसे छोड़ने के बाद मैं इसे फिर चलाऊंगी। ये देखिए अब हमें इसे इस तरीके से कूट देना है। जितने अच्छे तरीके से आप इसे कूट देंगे उतना ही आपका mutton bheja masala जो है एकदम चटपटे और मज़ेदार बनेंगे और पूरे भेजे के अंदर मसाले जो है अच्छे तरीके से एब्जॉर्ब हो जाएंगे। जितना अच्छे तरीके से आप इसे कूटेंगे चम्मच की मदद से ईजिली ये कूट जाते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमें इसे कूट देना है। बहुत ही अच्छे तरीके से ये मैं मिक्स कर रही हूँ। अल्टी पल्टी करके इसे हमें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। इस तरीके से मैं इसे कंटिन्यू चलाऊंगी। तकरीबन हमें इसे चार से पाँच मिनट तक इस तरीके से मीडियम फ्लेम पे भूनना है चला चला कर। जितना अच्छे तरीके से मैं इसे चला चला कर भूनूंगी और अच्छे तरीके से मैं इसे एकदम कीमा बना दूंगी कूट कूट कर। जो mutton bheja है वो बहुत ही tasty और मज़ेदार बन के रेडी होंगे। सारे मसाले जो है वो भेजे के अंदर आ जाएंगे। चार से पाँच मिनट तक मैं अच्छे तरीके से इसे भून लूँगी। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। पानी हमें ज़्यादा ऐड नहीं करना है, थोड़ा सा ऐड करना है। थोड़े से पानी ऐड करने के बाद मैं इसे फिर से अच्छे तरीके से चला दूँगी। ये देखिए सारे मटन भेजे जो है वो अच्छे तरीके से कीमा मैंने बना दिया इसे। अब मैं इसमें ऊपर से धनिए के पत्ते ऐड कर दूँगी। धनिए के पत्ते को ऐड करने के बाद कढ़ाई के ढक्कन को लगा के हमें इसे पंद्रह मिनट तक स्लो फ्लेम पे छोड़ देना है कुक होने के लिए। कढ़ाई के ढक्कन को मैं खोलकर चेक करूँगी। ये देखिए भेजे जो है बहुत ही अच्छे तरीके से पक रहे हैं। एक बार मैं इसे अल्टी पल्टी करके चला दूँगी। जब हमारा mutton bheja रेडी हो जाएंगे तो इसमें से बहुत ही शानदार स्मेल आएंगे, तो आप समझ जाना भेजे जो है वो अच्छे तरीके से रेडी हो चुके हैं। अब हमें इसे पाँच मिनट तक अच्छे तरीके से चला चला कर भून लेना है। अच्छे तरीके से स्लो फ्लेम पे हमें इसे चला चला कर भून लेना है। जितने अच्छे तरीके से आप इसे चला चला कर भूनोगे इसके जो पानी है वो थोड़े सूख जाएंगे। उसके बाद मैं कढ़ाई के ढक्कन को लगा दूंगी।
और दो मिनट तक मैं इसे फिर से मीडियम फ्लेम पे छोड़ दूंगी कुक होने के लिए। दो मिनट के बाद मैं ढक्कन खोल कर चेक करूँगी। ये देखिए जो सारे पानी है बहुत ही अच्छे तरीके से ये सूख चुके हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से सूख चुके हैं। तो गैस के फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और गर्मा गर्म हमें इसे सर्व करना है। तो ये हमारा चटपटे मज़ेदार सी गर्मा गर्म मटन मसाला bheja recipe रेडी हो चुका है। I hope मेरी ये रेसिपी आप लोग को अच्छी लगी होगी। एकदम सिंपल, एकदम इजी, एकदम step by step मैं रेसिपी लेकर आई हूँ। मेरी ये रेसिपी को आप लोग अपने घरों में एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छे लगेंगे, सब बहुत इसे मज़े लेकर खाएंगे। Mutton bheja masala recipe आप लोग इसे पूड़ी, नान, पराठे, चपाती के साथ खाओ, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और सच में गाइस एक बार आप लोग इसे ट्राई ज़रूर करना, बहुत मज़े लगेंगे खाने में। तो ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। मैं तो इसे रोटी के साथ चली खाने। जब तक के लिए आप लोग खुश रहो, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। ओके।